ये जो नशा है विचारों का, उसका देश को भयानक खामियाजा जो है भुगतना माने पड़ रहा है और भुगतना पड़ेगा। हमारी हमारा संविधान उसको भुगत रहा है, हमारा लोकतंत्र उसको भुगत रहा है। ये हालत हो गई है। और नीतीश कुमार जो एक ज़माने में माने खुद जिन्होंने कबूल किया कि ये जो विचार है, ये विचार डरावना है। आपको याद होगा एक बार उन्होंने कहा था कि जिसका नाम लेने से करोड़ों अकलियतों के मन में भय समा समा जाता है, उसके साथ मैं दिखाई कैसे दूंगा। अब जीतन बाबू जीतन बाबू हैं, अब वो क्या क्या कह करते रहते हैं, क्या क्या बोलते रहते हैं, मेरे जैसा अदना आदमी उस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं देना चाहेगा। खुद अखबार में ये खबर भी है, खुद उन्होंने परोसा भी। दूसरे उन्होंने ये भी कहा कि हमने दक्षिणा भी दिया उनको, तो दक्षिणा दे करके ब्राह्मणों की श्रेष्ठता को आप स्वीकार तो कर रहे हैं भाई। हम उनको इस बात का सेहरा देंगे कि एस्टिमेट घोटाला भी bihar में होता है, इसकी भी जानकारी पहली दफ़ा उन्होंने दी। इसके लिए तो मैंने उनको उनके उनकी उनकी प्रशंसा हम करेंगे।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। हमारे साथ बात करने के लिए हैं राजद के वरिष्ठ नेता Shivanand Tiwari और इनसे मेरा सवाल है, नीतीश कुमार समाज सुधार अभियान का घुर घुर कर प्रचार प्रसार कर रहे हैं, लोगों को जागरूक कर रहे हैं, कह रहे हैं कि शराबबंदी को जो है एकदम सफल बनाना है। अगर जो लोग शराब जिसको जिनको शराब पीने का शौक है और अगर वो जो bihar से बाहर से भी लोग अगर आना चाहते हैं तो हमारे bihar में मत आएँ। कैसे देखते हैं?
देखिए, नशा सिर्फ शराब का नहीं होता है या और नशीले पदार्थों का ही नहीं होता है। ये नशा तो मान लीजिए माने कुछ घंटों में उतर जाता है। किसी ने शराब पिया रात में, सुबह में वो नशा उतर गया उसका। लेकिन नीतीश जी पर शराबबंदी का जो नशा सवार है वो पता नहीं कितने दिनों तक चलता रहेगा। सब कुछ छोड़ करके नशाबंदी पर उनका ये है। देखिए, हमको ऐसा लगता है कि जो सबसे खराब नशा है वो विचारों का नशा होता है। गांधी जी ने भी इस बात को माना है। शराब, जैसे हमने कहा कि शराब का नशा तो कुछ घंटों में उतर जाता है, विचार का नशा जो है वो उतरने जल्दी उतरता नहीं है और उसका नतीजा इतना घातक होता है जिसका कोई हिसाब किताब नहीं। अब देखिए कि हिटलर का भी एक विचार था, उस विचार का मैंने खामियाजा जो है मनुष्य जाति को कितना भोगना पड़ा। उसी तरह से हम देख रहे हैं हम लोगों के देश में भी विचार का एक नशा सवार है और उस नशा में माने लोग समझ नहीं पा रहे हैं कि वो जो बोल रहे हैं या जो करने के लिए लोगों को उस्का रहे हैं, भड़का रहे हैं, उसका नतीजा क्या होगा देश के संदर्भ में, समाज के संदर्भ में, इसको एकदम भूले हुए हैं। और इस मामले में नीतीश कुमार जो है मौन है। शराब का नशा उनको दिखाई दे रहा है, शराब के नशा में मदहोश हैं, शराबबंदी के नशा में मदहोश हैं, शराब के नशा में नहीं, शराबबंदी के नशा में मदहोश हैं। लेकिन ये जो विचारों का नशा है, इस नशा पर आप मौन हैं। और आपको क्या लगता है कि ये जो अभियान चल रहा है इस तरह के विचार का फैलाने का देश में, उससे अछूता रहेगा bihar? bihar के अंदर अंदर उस विचार का क्या प्रभाव है, इसको
आप मानते हैं कि bihar अछूता नहीं रहेगा?
कैसे रहेगा?
आपके पास कुछ
विचार का विचार का कोई बॉर्डर नहीं ना होता है कि एक प्रांत का विचार दूसरे प्रांत में नहीं आएगा या यहाँ का जो विचार है वो दूसरे जगह नहीं जाएगा। जैसे मान लीजिए कि नीतीश कुमार या उनके लोग ही दावा करते हैं कि हमने फलानी योजना शुरू की है, उसको देश ने अख्तियार किया। तो विचारों का बाउंड्री नहीं होता है, विचारों का फैलाव जो है पूरे दुनिया में होता है। और हम लोग जो है अब मार्क्स थे तो उनका विचार था दुनिया भर में फैला, गांधी थे, गांधी को मानने वाले जो है दुनिया भर में हैं। तो विचारों का को आप सीमा के अंदर, देश के सीमा या प्रांत के सीमा के अंदर नहीं बांध सकती हैं। उसी तरह से ये कि bihar में प्रभावित नहीं होगा, ये कोई अगर कहता है तो मूर्खों के स्वर्ग में रह रहा है। ये जो नशा है विचारों का, उसका देश को भयानक खामियाजा जो है भुगतना माने पड़ रहा है और भुगतना पड़ेगा। हमारी, हमारा संविधान उसको भुगत रहा है, हमारा लोकतंत्र उसको भुगत रहा है। ये हालत हो गई है। और नीतीश कुमार जो एक ज़माने में माने खुद जिन्होंने कबूल किया कि ये जो विचार है, ये विचार डरावना है। आपको याद होगा एक बार उन्होंने कहा था कि जिसका नाम लेने से करोड़ों अकलियतों के मन में भय समा समा जाता है, उसके साथ मैं दिखाई कैसे दूंगा। उसके साथ मैं सिर्फ दिखाई दिया, आप, आप, आप उसको यशस्वी कर रहे हैं, आप जो है उसके विचारों का अरे मौन रह करके एक ढंग से समर्थन कर रहे हैं। तो क्या हो गया है नीतीश कुमार को? अभी कुछ दिन पहले उनकी मीटिंग हुई थी, पार्टी की बड़ी मीटिंग थी, patna में, में हुई थी। उस मीटिंग में इनके मौजूदगी में कहा गया कि इनके अंदर जो है प्राइम मिनिस्टर का मटेरियल है। अभी कुछ दिन पहले हुआ था और शायद उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष ने, नए जो बने थे, उन्होंने इस बात को कहा था, जैसा हमने अखबार में पढ़ा था।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, ललन सिंह
आप जो है, आप जो है अपने आप को साबित कर रहे हैं राष्ट्रीय माने, माने नेतृत्व के लायक आपके अंदर गुण है, हम भी मानते हैं।
पप्पू यादव भी बोले कि नीतीश कुमार में पीएम मटेरियल है।
हम भी, अरे पप्पू यादव को छोड़िए ना भाई, हम कह रहे हैं कि हम भी मानते हैं इस बात को।
लेकिन आप जिस ढंग से माने एक ऐसे नशा का नशा पर सवार है जिसका प्रभाव कुछ घंटों तक रहता है, और इधर से आपने आंख बंद कर दिया है, इसको क्या माना जाए भाई?
लेकिन नीतीश कुमार कह रहे हैं कि जो शराब पीते हैं वो हैवान होते हैं।
और जो विचार के नशा में जो मान लीजिए अभी हरिद्वार में जिन लोगों ने कहा या रायपुर में जिन लोगों ने कहा वो बहुत ही इंसान होते हैं। नीतीश जी से ही सवाल करना चाहिए कि ठीक है, शराब पीने वाले कब माने कुछ लोग ऐसे हैं जो हैवान हो जाते हैं, इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है, लेकिन वो हैवानियत जो है कुछ देर के लिए होती है जब तक शराब के नशे के प्रभाव में रहते हैं। लेकिन जो हमने सुना, माने हरिद्वार में सुना या रायपुर में सुना, वो तो अस्थाई है, सनातन भाव है। इससे आप इसके बारे में कैसे चुप हैं भाई? और आप कहिएगा कि नहीं साहब हमारा जो है माने आपकी पार्टी के लोग प्रचार करेंगे कि साहब भूतो न भविष्यति, ऐसा न संदेहता हुआ नहीं। इसलिए हमको लगता है कि नीतीश कुमार ठीक है, शराब के खिलाफ अभियान आप चला रहे हैं, सब कुछ पेंडिंग है, पुलिस सब सारा प्रशासन इसी में लगा हुआ है, ठीक है, आप कर रहे हैं, अच्छा काम है, आपको लग रहा है कि नहीं बहुत पवित्र काम है, कीजिए, लेकिन इससे ज़्यादा पवित्र काम है जिस पर आप मौन हैं, जिसके तरफ आप पीठ घुमाए हुए खड़े हैं। इससे संदेश ये जा रहा है कि आप में साहस नहीं है। या जो आप गांधी का नाम लेते हैं या आप लोहिया या जयप्रकाश का नाम लेते हैं, ये मैंने एक ढंग से मैंने जुबानी आदर है, अंदर से वो बात गांधी भी निकल गए हैं आपके भीतर से, लोहिया और जयप्रकाश भी भीतर से निकल गए हैं।
Shivanand Tiwari जी एनडीए के सहयोगी दल हैं Jitan Ram Manjhi, जो आजकल काफ़ी सुर्खियों में हैं, उन्होंने अपने आवास पर ब्राह्मणों को कल भोज महाभोज का आयोजन किया और ब्राह्मण भोजन करने भी पहुंचे, लेकिन उन्होंने जिस तरह से कल अपने आवास पे नहीं बुला करके ब्राह्मणों को बेइज्जती करने का काम किया है, क्योंकि कुछ ब्राह्मण को उन्हें उन्हें यहाँ से धक्का देकर निकाला गया, ऐसा हम नहीं कर रहे हैं, बल्कि उनके यहाँ जो हाई वोल्टेज ड्रामा देखने के लिए मिला, कैसे इसको देख रहे हैं?
देखिए, उसके बारे में हमको बहुत जानकारी नहीं है। अब जीतन बाबू जीतन बाबू हैं, अब वो क्या क्या कह करते रहते हैं, क्या क्या बोलते रहते हैं, अब मेरे जैसा अदना आदमी उस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं देना चाहेगा। एक बात मैंने ज़रूर देखी, आज के अखबार में हमने पढ़ी कि जीतन बाबू ने खुद कहा कि हमने ब्राह्मणों को बगैर प्याज लहसुन वाला भोजन कराया। खुद अखबार में ये खबर भी है कि खुद उन्होंने परोसा भी।
हम्म,
दूसरे उन्होंने ये भी कहा कि हमने दक्षिणा भी दिया उनको।
हम्म,
तो दक्षिणा दे करके ब्राह्मणों की श्रेष्ठता को आप स्वीकार तो कर रहे हैं भाई।
दक्षिणा क्या उन लोगों को भी आपने दिया जिन लोगों ने ब्राह्मणों के साथ भोजन किया लेकिन गैर ब्राह्मण थे, चाहे वो दलित या अन्य पिछ, पिछड़ी जाति के लोग हों, उनको भी अगर दक्षिणा देते तो होता कि नहीं साहब आपने सबके साथ समान व्यवहार किया। लेकिन एक जाति विशेष के साथ जिसकी श्रेष्ठता को आप चुनौती दे रहे हैं, उसके श्रेष्ठता को आप दक्षिणा दे करके उसको मान्यता भी दे रहे हैं। तो इसलिए जीतन बाबू, अब पता नहीं उन्होंने जो कहा है किस विचार से, किस दिमाग से कहा है, लेकिन अखबार में जो मैंने पढ़ा है और भास्कर में आज जो है छपा है, जिसमें उन्होंने खुद कहा है कि ब्राह्मणों को उन्होंने दक्षिणा भी दिया। ये नहीं कहा है कि हमारे यहाँ जितने लोगों ने भोजन किया उन सबको हमने दक्षिणा दिया, उन्होंने एक जाति विशेष का नाम लेकर के कहा। इसका मतलब है कि बाकी से आप इसको अलग कर रहे हैं, बाकी को आप कम श्रेष्ठ समझ रहे हैं, इसको सबसे श्रेष्ठ समझ रहे हैं। इसलिए जो जीतन बाबू ने शुरुआती दौर में बोला उसको उसके ठीक उलट ये दिखाई दिया। वैसे जीतन बाबू का मैं बहुत आदर आदर करता हूँ और मुख्यमंत्री के तौर पर उन्होंने कुछ ही दिन जो काम किया उससे उससे मैं बहुत प्रभावित था, ये बात उनको जानकारी में है। बल्कि हम उनको इस बात का सेहरा देंगे कि एस्टिमेट घोटाला भी bihar में होता है, इसकी भी जानकारी पहली दफ़ा उन्होंने दी। इसके लिए तो मैंने उनको, उनके, उनकी उनकी प्रशंसा हम करेंगे।
जिस तरह से Jitan Ram Manjhi के पार्टी के तरफ से ये कहा जा रहा है कि अगर ज़्यादा कुछ करेंगे तो हम पार्टी छोड़ देंगे, तो क्या आरजेडी?
हमको इसके बारे में इससे आगे कुछ नहीं कहना है।
बिल्कुल, तो आप सुन रहे थे कि क्या कुछ कह रहे थे राजद के वरिष्ठ नेता Shivanand Tiwari. इस खबर बस इतना ही, बने रहिए News4Nation के साथ। धन्यवाद।